IGNOU January 2023 admission cycle जो है वो स्टार्ट हो गया है। तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप IGNOU online admission form fill कैसे करोगे। चाहे आप किसी भी कोर्सेज में एडमिशन ले रहे हो, BAG, MA, MSc, MCom, किसी भी कोर्स में आप एडमिशन ले रहे हो तो आपका जो जनवरी 2023 एडमिशन साइकिल जो है वो स्टार्ट हो गया है। तो इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म फिल कैसे करोगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर देना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको सर्च करना होगा इग्नू। इग्नू सर्च करने के बाद आपके सामने IGNOU the people university official website आ जाएगा, तो आपको ओपन कर देना है। इग्नू का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर ऑनलाइन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन आ रहा है फ्रेश एडमिशन का, तो आपको यहाँ पे फ्रेश एडमिशन पे क्लिक करना है। फ्रेश एडमिशन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो आपका जो लास्ट डेट रहेगा जनवरी 2023 एडमिशन साइकिल का वो 31 जनवरी 2023 है। यहाँ पे डेट एक्सटेंड भी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दी गई है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा click here for new registration. इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक यूजर नेम क्रिएट करना है। यूजर नेम क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे एप्लीकेंट फुल नेम डालना है जो कि एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स पे होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेंट ईमेल आईडी डालनी है। यहाँ पे आपको मैं एक चीज़ रिकमेंड करूँ कि ईमेल आईडी अपनी केयरफुली डालना, ताकि आप जब सेकेंड ईयर या किसी भी ईयर की री रजिस्ट्रेशन करोगे तो आपको वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि ओटीपी थ्रू आपकी री रजिस्ट्रेशन होती है। ईमेल आईडी केयरफुली डालने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो पासवर्ड है वो मिनिमम छः करेक्टर्स का रखना होगा। यहाँ पे आपको एक पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे री एंटर करना होगा अपना पासवर्ड। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना होगा। मोबाइल नंबर भी केयरफुली फिल करना ताकि आपको कोई गलती ना हो। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा your account is created it successfully, please log in and apply in program. उसके बाद आपको यहाँ पे अपना यूजर नेम डालना होगा जो आपने वहां से क्रिएट किया था। उसके बाद आपको यहाँ पे एक पासवर्ड फिल करना है। पासवर्ड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना होगा। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पे लॉग इन कर देना है। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई है। यहाँ पे आपका जो स्कैनिड फोटोग्राफ है वो लेस देन 100 के बी रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे स्कैनिड सिग्नेचर जो है वो लेस देन 100 के बी रहेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे एज प्रूफ जब आप अपलोड करोगे वो भी आपका लेस देन 200 के बी रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे रिवेलेंट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो डॉक्यूमेंट्स है वो भी स्कैनेड अपलोड करने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे स्कैनेड कैप भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अपलोड करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे scanned copy of category certificate, अगर आपके पास आप एससी हो, एसटी हो, ओबीसी, तो आपका जो साइज रहेगा उसमें लेस देन 200 केबी रहेगा। उसके बाद बात की जाए यहाँ पे फी की, आप जो है यहाँ से credit card, debit card, net banking, RuPay या किसी भी यू किसी भी प्लेटफॉर्म से आप अपना जो फी है वो पे कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शन पढ़ देना है। इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो नेम है वो ऑलरेडी यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे मदर नेम फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे गार्डियन नेम फादर सेलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे गार्डियन नेम जो आपका फादर का नेम होगा वो फिल करना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, चाहे आप एस सी, एस टी या ओपन जो भी होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कंट्री ऑटोमेटिक सेलेक्ट आएगी। उसके बाद आप अगर अर्बन, रूरल जो भी हो आपको वो सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको अपनी माइनॉरिटी सेलेक्ट कर देनी है। अगर आप किसी माइनॉरिटी में आ रहे हैं तो आपको यस करना है, अगर नहीं आ रहे हो तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर देना है, आप सिंगल हो या मैरिड हो जो भी हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सोशल स्टेटस सेलेक्ट कर देना है, आप एक्स सर्विसमैन हो, कश्मीरी माइग्रेंट हो, अगर नहीं हो इन दो में तो आपको यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अल्टरनेट ईमेल आईडी फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना अल्टरनेट मोबाइल नंबर फिल करना है। उसके बाद अगर आपके पास कोई अदर डिटेल्स है तो आपको यस कर देनी है, आपको कोई डिसेबिलिटी है तो यस करना है, अगर नहीं है तो नो। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस अगर है तो, अगर आप अनएम्प्लॉयड है तो आपको यहाँ पे अनएम्प्लॉयड सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप डिटेल्स जो है वो ऐसी रहेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपकी यहाँ पे डिटेल्स आ जाएगी। अगर आपने कोई डिटेल्स में गलती की है तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपना प्रोग्राम टाइप सेलेक्ट कर देना। आपका जो भी प्रोग्राम टाइप होगा, अगर आप अंडर ग्रेजुएशन के लिए एडमिशन ले रहे हो तो आपको यहाँ पे बैचलर सेलेक्ट कर देना। उसके बाद यहाँ से आपको एक और ऑप्शन आ रहा है सर्टिफिकेट का, डिप्लोमा का। अगर आप पीजी में एडमिशन ले रहे हो तो आपको यहाँ पे मास्टर सेलेक्ट कर देना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे मोड ऑफ स्टडी सेलेक्ट कर देना है, ओडीएल। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट प्रोग्राम फॉर इनरोलमेंट, जो भी आप जिस भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको यहाँ पे अपना जो प्रोग्राम है वो सिलेक्ट करना होगा। प्रोग्राम सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ डिसिप्लिन सेलेक्ट कर देने हैं, यानी आप यहाँ से यहाँ से आप टू डिसिप्लिन सेलेक्ट कर सकते हो, यानी आप वन ग्रुप से एक सेलेक्ट कर सकते हो। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे यहाँ पे आपको region code of admission select कर देना है कि आप रीजन कोड क्या रखना चाहते हो, जो भी आपको नज़दीक पड़ेगा तो आपको वो सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे program study centre code select कर देना। आपको यहाँ पे जो भी ऑप्शन आ रहा है, जो भी आपको आपका जो स्टडी सेंटर कोड है वो नज़दीक पड़ रहा है तो आपको वो यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मीडियम सेलेक्ट कर देना है कि आप इंग्लिश में रखना चाहते हो या या हिंदी में, तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको बता रहा है are you already student of IGNOU for other program. अगर आप पहले से ही इग्नू के स्टूडेंट हो तो आपको यहाँ पे यस करना होगा, अगर नहीं हो तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपने रिवेलेंट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर देनी है। रिवेलेंट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करने के बाद आपके जो यहाँ पे मेन सब्जेक्ट होंगे वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करने होंगे, जो भी आपका मेन सब्जेक्ट होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने डिवीजन सेलेक्ट कर देना है कि आपने फर्स्ट डिवीजन किया है, सेकंड, थर्ड, जो भी आपके मार्क्स कार्ड पे मेंशन होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे परसेंटेज सेलेक्ट कर देना, आपने जो भी परसेंटेज आपने बोर्ड एग्जाम में ली है तो आपको वो यहाँ पे डाल देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे बोर्ड कोड डाल देना है कि आपने किस बोर्ड से अपना जो क्वालिफिकेशन है वो पास किया है। उसके बाद आपको यहाँ पे बोर्ड रोल नंबर सेलेक्ट कर देना है। बोर्ड रोल नंबर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको बता रहा है कि आप अपना जो स्टडी मटेरियल है वो डिजिटल फॉर्म में, यानी अगर आप डिजिटल फॉर्म सेलेक्ट कर दे हो तो आपको यहाँ पे 15% जो है वो डिस्काउंट मिलेगा प्रोग्राम फी में। अगर आप अपना जो स्टडी मटेरियल है बाई पोस्ट मंगाना चाहती हो तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा I opt receiving the study material in printed form. अगर आप डिजिटली मंगाना चाहती हो, यानी आपको 15% डिस्काउंट चाहिए प्रोग्राम फी में, तो आपको यहाँ पे पहले वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ कंपलसरी सब्जेक्ट आएंगे तो यहाँ से आपको कुछ जो है वो सिलेक्ट करने होंगे, जो भी आपको अच्छा लगे सब्जेक्ट तो आप वो यहाँ से सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से कंपलसरी सब्जेक्ट आ जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से जो भी सब्जेक्ट आपको अच्छा लग रहा है तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है। सब्जेक्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपने जो कोर्स सिलेक्ट किया आपने वो चेक करने होंगे। कोर्स चेक करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस फिल करना है। एड्रेस जो है वो अपना केयरफुली फिल करना, ताकि आप जब क्लियर कर दोगे, पास कर दोगे, आपकी डिग्री और जो मार्क्स कार्ड है वो आपको बाय पोस्ट सेंड किया जाता है। तो एड्रेस यहाँ पे केयरफुली फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस लाइन वन डालना है, उसके बाद एड्रेस लाइन टू, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सिटी डालनी है, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पिन कोड डालना है। पिन कोड डालने के बाद यहाँ पे आपको अपना जो नियरेस्ट आपका पोस्ट ऑफिस रहेगा वो सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक, उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना फोटोग्राफ अपलोड करना है। आपका जो फोटोग्राफ का साइज है वो मिनिमम यानी 10 के बी से लेके 100 के बी तक रहेगा। आपका जो एक्सेप्टेड फॉर्मेट रहेगा वो डॉट जे पी जी और जे पी ई जी फॉर्मेट में रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सिग्नेचर अपलोड करनी है जिसका साइज यानी मिनिमम 10 के बी यानी 10 से लेके 100 के बी तक आप अपनी सिग्नेचर सिग्नेचर जो है वो अपलोड कर सकते हो। उसके बाद आप यहाँ से मैट्रिकुलेशन मार्कशीट आपको अपलोड करनी है जिसका साइज अप टू 200 के बी रहेगा। आपका जो फॉर्मेट एक्सेप्टेड फॉर्मेट रहेगा वो जेपीजी यानी जेपीईजी और पीडीएफ फॉर्मेट में रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ten plus two marksheet certificate upload करनी है, इसका भी जो साइज है वो अप टू 200 के बी रहेगा। उसके बाद अगर आपके पास कोई अदर डॉक्यूमेंट है तो आप वो भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। तो डॉक्यूमेंट यहाँ से सिलेक्ट फाइल करके आपको एक एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो पूरा यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ से आपने कोई गलती की अगर एप्लीकेशन फॉर्म में तो आप यहाँ से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को जो है वो मॉडिफाई कर सकते हो। अपनी सारी डिटेल्स यहाँ से आप चेक करके आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे accept and proceed for payment पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे गो टू पेमेंट वन यानी पेमेंट गेटवे वन या पेमेंट गेटवे टू से आप अपनी जो फी है वो पे कर सकते हो। तो गेटवे पेमेंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप अगर नेट बैंकिंग आपके पास है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जो भी आपके पास अवेलेबल होगा तो आपको यहाँ से अपनी जो फी है वो पे कर देनी है। फी पे करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। उस उसके बाद आपको यहाँ पे 15 डेज का वेट करना है। वेट करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो वेरीफाई किया जाएगा। उसके बाद आपकी ईमेल आईडी पे आपका जो इनरोलमेंट नंबर है वो सेंड कर दिया जाएगा। तो उसके बाद आप अपना सैम यूज़र नेम और पासवर्ड के साथ यहाँ से आप अपना जो एनरोलमेंट आईडी है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी वीडियो? अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है एडमिशन करने में तो आप मुझे यहाँ पे कमेंट कर सकते हो। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.